हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, मैं फिर से एक VIDEO लेके आया हूँ और इस VIDEO में मैं किसी रॉ मटेरियल के बारे में नहीं बल्कि C O D के नाम पे कैसे फ्रॉड होता है दोस्तों, उसके बारे में आपको विस्तार से बताऊंगा। तो आप VIDEO को बिना स्क्रिप्ट किए हुए ध्यान से देखिए दोस्तों, आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला C O D का मतलब होता है कैश ऑन डिलीवरी, ठीक है। तो उसके बारे में बाद में चर्चा करेंगे। उससे पहले मैं बता देता हूँ दोस्तों, जो अच्छे व्यापारी होते हैं, ईमानदार व्यापारी होते हैं दोस्तों, वो कभी भी C O D पे काम नहीं करता। उसका रीज़न क्या है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, किसी भी व्यापारी के पास 10, 15, 20, 50, 100 कॉल डेली आते हैं, ठीक है दोस्तों। अब मान लीजिए उसके पास कोई नया 10 कॉल भी आया तो उसमें से कोई एक दो कस्टमर उससे ले ही लेगा, ले लेगा तो एक बार जब उसका माल ईमानदारी से गया एडवांस पैसा देने के बाद और सही माल पहुंचा, तो वो कस्टमर जो है दोस्तों हमेशा के लिए जो है लाइफ टाइम के लिए उस व्यापारी से जुड़ जाता है। ऐसे कर कर के उस उनके पास इतने कस्टमर होते हैं कि उनको अपने ही कस्टमर से फुर्सत नहीं होता, जिस कारण वो कभी भी यूट्यूब पर जाके C O D में ले लो ये सब नहीं करते हैं, क्योंकि उनको पता है क्योंकि उनके पास जितने कस्टमर हो जाता है तो वो उन्हीं को माल नहीं सप्लाई कर पाते हैं। मान लीजिए किसी के पास 10 कॉल अगर डेली आ रहा है तो उसमें से एक भी अगर एक दिन में कोई भी सेटिंग हो गया, ले लिया फुल एडवांस पेमेंट दे के दोस्तों, तो महीना में आप सोचिए कितना कस्टमर उसका आ गया, 30 आ गया। एक साल में कितना आ गया, 360 कस्टमर। तो दोस्तों उसका तो एक साल में ही 360 कस्टमर हो गया, तो 2 साल 3 साल का तो बात ही छोड़िए। तो उसके पास इतने कस्टमर हो जाते हैं दोस्तों, आप जानते हैं सिर्फ एक साल में अगर 360 कस्टमर हो गया तो उसी को माल सप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको 50 लाख रुपया का ज़रूरत पड़ेगी। आप क्या सोचते हैं 2-4 लाख रुपए से मैं 360 कस्टमर को माल दे पाऊंगा? नहीं दोस्तों। तो सबसे पहला रीज़न यही होता है दोस्तों कि जो ईमानदार व्यापारी है उनसे पहले बार जुड़ने में थोड़ा तकलीफ होता है, क्योंकि हर किसी को विश्वास नहीं होता। लेकिन जो लोग अच्छे व्यापारी हैं उनको भी पता है कि कौन रियल है और कौन फ्रॉड है, और वो लोग जुड़ ही जाते हैं और वो लोग लाइफ टाइम के लिए कनेक्ट हो जाते हैं। अब बोल, अब मैं बता रहा हूँ कि C O D कौन करता है दोस्तों। तो C O D हमेशा वही करते हैं जिनको दोस्तों एक बार का कस्टमर देखना है, क्योंकि उनको पता है कि हमारे पास माल का क्वालिटी अच्छा नहीं है, माल भी हम पूरा नहीं देते हैं और उनके पास स्टॉक भी नहीं होता दोस्तों। आज आप COD के लिए कुछ एडवांस पैसा डालेंगे दोस्तों तो दस दिन के बाद माल डिस्पैच होगा। उसके बाद भी माल सही नहीं आता है, माल पूरा नहीं होता है, क्योंकि उनको पता है कि उस कस्टमर के साथ उनको एक ही बार जो है डीलिंग करना है। तो इसीलिए दोस्तों वो लोग जो है COD के तलाश में रहते हैं, यूट्यूब पर चिल्लाते रहते हैं COD ले लो, COD ले लो। तो COD में ऐसे ही फ्रॉड होता है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि उनको जो है सिर्फ और सिर्फ नए मुर्गा का तलाश होता है। और आप लोग भी क्या सोचते हैं, एडवांस पैसा दूंगा, माल भेजेगा नहीं भेजेगा। अरे जो बेईमान होगा वो तो एडवांस पैसा में भी माल नहीं भेजेगा। और COD में भी आप क्या सोचते हैं कि वो बेईमान भी होगा तो माल भेज देगा। दोस्तों COD में भी कुछ अमाउंट जो है आपसे पहले ले लिया जाता है, उसके बाद जो है आपको रेट भी कम बताया जाता है, बाद में वो जीएसटी चार्ज, टेम्पू चार्ज, तो पैकिंग चार्ज, ये सब करके इतना बिल बना देता है कि आप मजबूर हो जाते हैं लेने के लिए, क्योंकि आप ऑलरेडी कुछ पैसा दे के पहले से फंस चुके हैं। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होता है दोस्तों, जब भी COD वाला जब पैकेज आपको आता है तो कोरियर वाला जो है दोस्तों आपको पैकेज देने से पहले पूरा पैसा आपसे ले लेता है, जो भी उसका बकाया होता है। उसके बाद वो पैकेज आपको थमाता है, चलते बनता है। अब उसमें क्या निकला, ईंट निकला, पत्थर निकला, गिट्टी निकला, बालू निकला, तो उससे उसको क्या मतलब है। तो इसीलिए दोस्तों ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि कई भाई लोग हमसे भी सवाल करते हैं कि आपके पास COD है कि नहीं। तो दोस्तों हम नए कस्टमर को COD नहीं देते हैं, जो हमारे पुराने कस्टमर है वो हमको सिर्फ फ़ोन कर देते हैं कि हाँ हमारा इतना ऑर्डर है, हम उनका माल रेडी करा देते हैं, वो पैसा भेज देते हैं, माल डिस्पैच कर देते हैं। उनके साथ हमारा और सब कुछ लफड़ा चलता ही नहीं है, ठीक है। हाँ, जो नए कस्टमर हमसे जुड़ना चाह रहे हैं दोस्तों, तो एक बार तो आपको स्टेप उठाना ही पड़ेगा दोस्तों। आप ज़्यादा नहीं 200 पीस लेके देखिए कि आपको माल सही जा रहा है कि नहीं जा रहा है। और मैं इतना विश्वास के साथ दावा कर सकता हूं दोस्तों कि 100% जब आप एक बार हमसे माल ले लेंगे ना, तो आप ज़िंदगी में जब तक एलईडी का व्यवसाय करेंगे आप कहीं नहीं जाएंगे और हमारे पास ही लेते रहेंगे, क्योंकि हम जो माल का क्वालिटी है दोस्तों वो मार्केट में सबसे अच्छा और सबसे लो रे, रेट में देते हैं। इससे अच्छा और इससे लो रेट आपको पूरी दिल्ली क्या पूरी इंडिया घूम लीजिए, आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। और हाँ दोस्तों, बहुत भाई सारे लोग भाई लोग कमेंट करते हैं किट के बारे में बताएं, तो अभी जो ये बल्ब गामा डीओ भी आ रहा है, इसमें किसी किट का आपको ज़रूरत ही नहीं है दोस्तों। सिर्फ एक पंचिंग मशीन होता है जो कि इसको पंचिंग करने के लिए, ठीक है दोस्तों, और इसमें किसी किट का ज़रूरत नहीं। तो किट का चक्कर जो है ये भी एक फ्रॉड का जरिया है दोस्तों आपको फंसाने के लिए। तो आप लोग किसी से भी माल मंगाएं तो उसका उद्यम रजिस्ट्रेशन वगैरह देखिए, उसका आधार कार्ड देखिए, उसका bank detail, account number, IFSC code सब लीजिए, फिर उसको ट्रांसफ़र कीजिए। अगर वो फ्रॉड करता है तो आप लोग चुप क्यों बैठते हैं दोस्तों? आप लोग जो है जाके पुलिस थाना, जो साइबर थाना होता है, आपको नहीं पता तो पुलिस थाना में जाके पूछिए हमारे साथ ऑनलाइन फ्रॉड हुआ, ऐसे ऐसे हम पैसा ट्रांसफ़र किया हूँ और वो माल नहीं भेज रहा है। वो पुलिस वाला खुद ही बता देगा कि साइबर थाना में जाओ, कहाँ पे है, क्या है। बस आपको एक एफआईआर करनी है। फिर देखिए उस फ्रॉड के साथ क्या होता है दोस्तों। वो फ्रॉड जो है उसको पुलिस पकड़ के लाएगी, पूरा पैसा रिकवर होगा, जेल जाएगा वो अलग से। तो दोस्तों ये जो है आप लोग का चुप्पी साधने का ही नतीजा है कि आज फ्रॉड लोग जो है वो जोर माने जोरदार ढंग से अपने बिजनेस को फैला रहे हैं। COD के चक्कर में चिल्लाते रहेंगे, पहले माल ले लो बाद में पैसा दे देना, और इसी के नाम पर ही फ्रॉड हो रहा है। तो आप कभी भी COD के चक्कर में ना पड़े दोस्तों, समझे कि नहीं? क्योंकि धोखा कहाँ होता है दोस्तों, आदमी फंसता कहाँ है? जहाँ लालच होता है। तो आप लालच में फंसे कि हाँ पैसा तो आने के बाद देना है, तो आप क्या पैकेट को खोल के चेक करेंगे क्या कि इसमें क्या है? नहीं दोस्तों, आपको तो कुरियर वाला आएगा, पैकेट थमाएगा, चलते बनेगा। तो दोस्तों इस VIDEO को बनाने का मकसद यही है कि इस VIDEO को जो है दोस्तों आप अच्छे से देखिए, समझिए और अपने दोस्त यार जो भी आपका रिलेशन हो उसमें शेयर कीजिए, ताकि पब्लिक जागरूक हो सके और उनके साथ किसी भी तरह का फ्रॉड ना हो। दोस्तों क्या है, दिल्ली में कुछ बाहर से भी आदमी आके और वो एलईडी के नाम पे वो अपना एक ऑफिस खोल के बैठ जाते हैं, उनके पास माल वगैरह तो कुछ होता नहीं है और आपसे पैसा ले लेगा, फिर कहीं से उल्टा सीधा माल ले आके आपको जो है कम भी भेजेगा दोस्तों, और पहले रेट कम बताएगा, फिर बोलेगा इस पे ये जीएसटी वो जीएसटी, ऐसे कर कर के आपको बल्ब ही इतना रेट में पहुंचेगा कि आप उसको सेल ही नहीं कर पाएंगे। फिर आप दोष देंगे एलईडी का बिजनेस बेकार है, फ्रॉड हुआ। अरे दोस्तों फ्रॉड करने का रास्ता तो आपने ही दिया ना, आप कुछ भी इंक्वायरी नहीं करते हैं, यूट्यूब पे दिखा देता है कि हाँ ये हमारी मैन्युफैक्चरिंग है तो हम बनाते हैं। नहीं दोस्तों, ये सब जो माल है, ये सब जो मैं बना रहा हूँ, ये डीओ भी जो सूर्या यूज करता है दोस्तों, देखिए ये सब चाइना से आता है दोस्तों, ये बड्डी भी चाइना से आता है। तो आप वो जो सोचते होंगे कि जो मैं VIDEO में देख रहा हूँ वो तो वहाँ बना, नहीं दोस्तों, वो सब उनकी टीम होती है जो VIDEO को एडिट करके वो दिखाया जाता है। ठीक है दोस्तों, उनके पास होता कुछ नहीं है, वो सब फ्रॉड है, समझे कि नहीं दोस्तों। वो कहीं दुकान उकान से जाके बड़े दुकान से वहाँ से VIDEO शूट कर लेते हैं और वही आपको दिखाया जाता है, उसी बहकावे के चक्कर में आप पड़ते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों, और एक बात बता देना चाहता हूँ कि आपको किसी भी प्रकार से जो हमारे सब्सक्राइबर भाई है, जो नहीं भी है, जो VIDEO देखते हैं, अगर उनके साथ किसी भी प्रकार का फ्रॉड हुआ है दोस्तों, तो आप जो है एक शॉर्ट VIDEO बना के दो चार मिनट का हमको दीजिए, हमारे पास भेजिए और हम जो है अपने चैनल पे उसको अपलोड करेंगे दोस्तों। और मैं चाहूँगा कि किसी भी तरह से आपका पैसा जो है रिकवर हो सके दोस्तों। आप सबके लिए मैं इतना कर सकता हूँ दोस्तों। मेरा प्रयास है दोस्तों कि व्यापार हर कोई करे, कोई मना नहीं है, लेकिन ईमानदारी से करे ना दोस्तों। बेरोजगार को और गरीबी के दलदल में ढकेलना दोस्तों, ये कहाँ की बात है, है? बेरोजगार आदमी लालच में पड़ के कि हाँ मैं अब व्यापार करूँगा, कमाऊँगा, और वो जैसे तैसे अपने यार दोस्तों से उधार पैसा लेके व्यापार शुरू करते हैं और उनके साथ फ्रॉड हो जाता है। अब बताइए, अच्छे अच्छे आदमी के साथ भी फ्रॉड हो जाता है। तो उस सबसे बचने के लिए दोस्तों क्या है, आपका सतर्कता ज़रूरी है। आपने यूट्यूब पर VIDEO देखा, COD ले लो, पैसे बाद में भेज देना, माल पहले ले लो, बस आप तुरंत क्या करते हैं ना तो उसके बारे में कोई डिटेल इंक्वायरी करते हैं, ना उसका VIDEO को कमेंट चेक करते हैं और तुरंत जो है पैसा डाल देते हैं। नहीं दोस्तों, कहीं भी आप ज़रूरी नहीं हमसे माल लीजिए, आप किसी से भी माल लीजिए, लेकिन पहले उसका पुराना VIDEO सब जो है उस चैनल पे जाके देखिए, उसका हर एक VIDEO का कमेंट चेक कीजिए, उसमें बहुत सारे कमेंट आपको मिल जाएंगे। कुछ तो बड़े-बड़े जो कलाकार है वो नेगेटिव कमेंट को डिलीट कर देते हैं, तो उसका भी पता चल जाता है दोस्तों। आप कमेंट बॉक्स में जाके देखिए कि कितना कमेंट इसमें दिया हुआ रहता है, और फिर कमेंट बॉक्स ओपन करके उसमें कमेंट को काउंटिंग कीजिए कि उतना कमेंट है कि नहीं। अगर जो कमेंट बॉक्स में जितना कमेंट दिखा रहा है उससे कम है तो समझ जाइए नेगेटिव कमेंट को डिलीट किया है, तो उससे सावधान हो जाइए दोस्तों, माल मत लीजिए। ठीक है दोस्तों, मैं हर दिन एक VIDEO डालता हूं दोस्तों, और उसमें नए नए टॉपिक पे VIDEO डालता हूं आप लोग को सीखने के लिए। मैं नहीं चाहता कि किसी भी के भाई के साथ फ्रॉड हो। ठीक है दोस्तों, हम भी आपका अपना ही भाई के समान है दोस्तों, आप हमें भी सपोर्ट करें दोस्तों। एक बार हमसे जुड़े, माल लेके देखिए दोस्तों, आपको नहीं पसंद आए तो आप छोड़ देना दोस्तों, ठीक है, या माल हमें रिटर्न भी कर सकते हैं अगर नहीं पसंद आया तो। मैं तो इतना तक बोलता हूँ कि अगर किसी को हमारा माल पसंद नहीं आया तो हम रिटर्न भी ले लेंगे। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों जो कोई भी हमसे माल लेते हैं, चाहे वो गुजरात का हो, कर्नाटक का हो, केरला का हो, आसाम का हो, बंगाल का हो, बिहार का हो, झारखंड का हो, तो अगर मैं किसी के साथ फ्रॉड किया हूं दोस्तों तो आप लोग भी VIDEO देख रहे होंगे, आप कमेंट कीजिए, आपका स्वागत है। लेकिन मैं जानता हूं कि ऐसा कोई कमेंट आएगा ही नहीं दोस्तों। मैं तो चाहता हूं कि ये हर घर तक VIDEO पहुंचे जिससे किसी के साथ फ्रॉड ना हो सके। लेकिन मेरे चाहने से क्या होगा दोस्तों, ये सब आप लोग के हाथ में रहा दोस्तों कि आप इसको जितना वायरल करेंगे उतना ही पब्लिक जागरूक हो सकेगा और जो भाई लोग हैं वो फ्रॉडों से बचेंगे। तो क्या दोस्तों आपका फ़र्ज़ नहीं बनता कि आपको फ्रॉडों से दूसरे लोगों को बचाना चाहिए? आपका कर्तव्य है कि नहीं? आप भी तो इस देश का नागरिक है। तो कृपया इस VIDEO को जो है जितना अधिक से अधिक हो सके दोस्तों आप जो है इस VIDEO को शेयर कीजिए, जिससे किसी भाई के साथ फ्रॉड ना हो दोस्तों। और अगर आपके साथ किसी भी तरह का फ्रॉड होता है तो आप एक शॉर्ट VIDEO बना के भेजिए, मैं उसको अपने चैनल पे अपलोड करूंगा दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों नेक्स्ट VIDEO मैं क्या चीज़ पे बनाऊं आप कमेंट ज़रूर कीजिए, मैं फिर उसी सब्जेक्ट पर VIDEO बनाऊंगा। तो VIDEO में बने रहने के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट VIDEO में।